आज के इस विठासीन अधिकारियों की बैठक में हमें मार्क दर्शन देने के लिए उपस्तित हुए भारत के उपराश्ट्रपती आधरणिय जगदीब धनकड़ जी, महराश्ट के राज्यपाल आधरणिय रमेश बैस जी, आधरणिय हमारे लोगसभा के स्पीकर श्री ओम बिर्ला जी, डेप्टी चेर्मन राज्यसभा आधरणिय हरिवन्च सिंग जी, मंचपर उपस्तित महराश्ट के हमारे स्पीकर राहुल नार्वेकर जी, हमारी काउंसिल की डेपुटी चेर्मन डॉक्टर निलम गोरे जी, और उपस्तित सभी बहन और भाईयों, सबसे पहले मैं आप सभी का महाराश्ट सरकार के ओर से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, और लोगसभा के स्पीकर साब को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूँ, कि उन्होंने महाराश्ट लिजिसलेचर को ये मौका दिया, महोदया ने बहुत अच्छे तरीके से सारी विवस्ताए की होगी, और ये जो कॉन्फरंस है, ये बहुत ही यशस्वी होगी, ये भी मैं मानता हूँ, वैसे आज मुझे एक और फायदा मिला है, इस सभाग्रोह में मैं 25 साल से हूँ, और मुख्यमंत्री की कुरसी पर भी बैठा, और लिडर आफ अपोजिशन की कुरसी पर भी बैठा, लेकिन इस मंच पर कभी बैठा ने था, तो 25 साल बाद ये मौका भी मुझे मिल गया, कि म ये लिए भी मैं आपको बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं, हम सभी लोग जानते हैं कि हमारी लोक तंत्र में हमारी लेजिसलेचर की एक बहुत बड़ी भूमिका है, और जैसे हमारे प्रधान मंत्री जी कहते हैं कि भारत ये लोक तंत्र की जननी है, और हम लोग सभी जानते हैं कि जिस राम राज्य की परिकल्पना महात्मा गांधी जी ने की थी, वो भी एक लोक तंत्र की राज्य था, जिस राज्य में जो राज्या है, वो ट्रस्टी के रूप में राज्य समाल रहा है, और समाज का जो अंतिम व्यक्ति है, उसकी बात को भी उतना ही महत् जितना समाज की पहली पंक्ति में बैठा हुआ विक्ति तो ये लोक तंत्र की परिकलपना राम राज्य से हमारी शुरू होती है दॉक्टर बाबा से मामेड कर हमेशा ये कहते थे कि जिस समय पश्चिमी दुनिया एक संगर्श शील जीवन जी रही थी उस समय हमारे भारत में पूरे तरीके से विक्सित सभ्यता लोक तंत्रिक जीवन जी रही थी और मैं ऐसा मानता हूँ कि कुछ उधारण भी वो हमेशा देते हैं कि पहली शताब्दी का उधारण वो देते हैं कि जब हमारे बुद्ध भिकों ने एक लोगतांत्रिक विवस्ता के तहट ऐसी विवस्ता खड़ी की थी कि जिसमें सभी को मत देने का अधिकार था और एक वि दिखाए कि करीब दस्वी शताब्दी में जो चोल सामराज्य था उस सामराज्य में भी हमें पंचयत राज विवस्ता इस देश के अंदर दिखाई देती हैं हमारे जन्पदों की विवस्ता भी हम सब लोगों ने अपने इतिहास में पड़ी है कि जो पूरे तरीके से लोक जिएक पी को अपना विचार रखने का अधिकार था तुमैंसा मानता हूं कि भारत में एक बहुत बड़ी परमपरा हमारे लोक तंत्र की है और अब उस लोक तंत्र की परंपरा को निभाने का और उसे और सम्रुद्ध करने का एक एतिहासिक ऐसी जिम्मेवारी हमारे सारे जो यहां पर प्रिशाडिंग ऑफिसर से उनके ऊपर आकर पड़ी है और मैं ऐसा मानता हूं कि काम वैसे तो बहुत कठिन है और चुकि हम नीचे बढ़ते तो हमको पता हैं कैसी-कैसी बाते करते हैं और क्या-क्या करते हैं तो कितनी तकलीफ प्रिसाडिंग आफिसर को होती है लेकिन बावजुद उसके मैं ऐसा मानता हूँ कि जैसे मैंने हमारे भी लेजिसलेचर में देखा है कि कई बार फरिस्तितिया तनाव पूर्ण होती है लेकिन जिस प्रकार की चर्चाए होती है जिस प्रकार से हम लोग उसमें से एक निचोड निकालते है जिस प्रकार से जनहित का कारियर हमारी लिजिसलेचर के या संसत के माध्यम से होता है वो भी मैं ऐसा मानता हूँ कि तो अच्छी चर्चाय होती है और shayð Lees-Lees Captain का का मैं स्यौह यही है कई बार मैं एसा मानता नो कि जबसे हमारा मीडिया बढ़ा है और जबसे सीद्हा प्रसारण हमारे houses का होने लगा है तो कई बार ऐसा लगता है कि हासेस में हमारा जो एक वर्तन होता है वह जन कितना होता है और लोगों को दिखाने के लिए कितना होता है इसके बारे में भी सोचने की आवशकता आज हम सभी को है लेकिन फिर भी मैं मानता हूं कि एक संक्रमन की अवस्ता है और इसमें से समुद्रमंथन से अच्छी चीजे निकलती है तो मैं विश्वास के साथ कह सकता ह कि जब सारे पिठासिन अधिकारी साथ में आए और कुछ विचार करें तो इसमें से अच्छी चीज़ी निकलेगी और मैं ऐसा मानता हूँ कि जितनी ज्यादा चर्चाय होती है वो चर्चाय बहुत महत्पूर्ण होती है हमारे रामबो नाईग जी जो गवर्नर भी रहे उत् महत्वपूर्ण मंत्र है कि जब हम समाज में रहते तो समाज की कुन्ठाय इसको हम करेंगे तो में इस्चित रूप से का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, स्पीकर साब का डिप्ती चेर्मन साब का सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, आप सभी लोग जो यहां पधारे, आप सभी का स्वागत करता हूँ और अपने शब्दों को विराम देता हूँ, जै हिन, जै महाराष्टर, जै बार बार प्राइब